A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। सुबह के छह बज चुके हैं और हम लेकर आए हैं आपके लिए most important top ten question are, जो कि डेली बेसिस पे ये current affairs आपको दिए जा रहे हैं। थर्ड ऑफ नवंबर से रिलेटेड ये सारे प्रश्नोत्तर हैं, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और हाँ, बहुत सारी चीजें नई हो रही है, तो ये वीडियो पार्टनरशिप विथ Unacademy चल रहा है अब, तो आप लोग भी हमारे साथ जुड़िए। यहाँ पे आपको बहुत सारे फायदे हो सकते हैं। मैं कोर्सेज के बारे में बताऊंगा वीडियो के अंत में, तो वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए बेल आइकन दबा के। और अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, ये लिंक सारे दिए हुए हैं। आप व्हाट्सएप पे भी हमें कनेक्ट कर सकते हैं और इंस्टा और फेसबुक पे भी आप हमें फॉलो करें, ताकि वहां पे भी आप हमारे साथ जुड़े रहें और नई चीजें जो अभी अपडेट हो रही है उससे हम लोग आपको अवगत कराते रहेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न से। दोस्तों यहाँ पे समय शुरू होता है आपका अब। भारतीय रेलवे ने हाल ही में महिला यात्रियों के लिए सुरक्षा के लिए कौन सा अभियान चलाया है? तो इसका आंसर है दोस्तों, नोट कर सकते हैं, it's a B, जी हाँ, मेरी सहेली। नोट कर सकते हैं यहाँ से, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपकी आने वाली परीक्षा में। और इससे जुड़े हुए जो तथ्य है मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं, जिसमें कि 121 सुरक्षा कर्मियों को 27 टीमों में गठित किया जाएगा और इसका उद्देश्य ही है कि महिलाओं यात्रियों को सुरक्षा प्रदान करना। वो अगर अकेले घर से या फिर रेलवे प्लेटफॉर्म तक जाती हैं, उस बीच भी दौरान उनको सुरक्षा मुहैया कराना, ये इनका काम रहेगा। इसमें जो है आरपीएफ यानी कि रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स जो है यहाँ पे वो सहायता करेगी इस अभियान में। तो ये उत्तर मध्य रेलवे की तरफ से शुरुआत किया गया है, सभी मंडलों में इसका अभियान चलाया जाएगा। और है इस कार्यक्रम यहाँ पे, यहाँ इस कार्यक्रम में करीब करीब 25 अक्टूबर से लेकर अब तक उत्तर मध्य रेलवे के संचालित होने वाले 8 ट्रेनों को यह 67 पासिंग ट्रेनों से सतत अभियान में इसको जोड़ा गया है। तो याद रखेंगे आंसर क्या हो जाएगा, मेरी सहेली, B is the right answer. सवाल नंबर 2 पे चलते हैं, आंसर कीजिएगा यहाँ भी। हाल ही में हुई घोषणा के मुताबिक किस राज्य में भारत का पहला टायर पार्क बनाएगा बनेगा? तो आंसर होता है दोस्तों it's a C, Paschim Bengal is the right answer. दोस्तों नोट कर सकते हैं, घोषणा के मुताबिक पश्चिम बंगाल में भारत का पहला टायर पार्क बनने जा रहा है। और ये जो है दोस्तों एक बस डिपो में इस्तेमाल किया जाएगा, इसको बस डिपो में इस्तेमाल किया जाएगा। हटाए गए जितने भी वहां के टायर हैं उनको दोबारा काम में लिया जा सके, ये डब्ल्यूटीसी के द्वारा बताया गया है। रंग बिरंगे आकार में यहाँ पे इसको बदल कर नए टायर का निर्माण भी कराया जाएगा। यह टायर पार्क दोस्तों एस्प्लेनेड क्षेत्र में खुलेगा और यहाँ एक छोटा कैफे भी होगा जहाँ लोग बैठकर आराम से बातें कर सकेंगे, टायर बनी कलाकृतियों को देखकर आनंद उठा सकेंगे। और जल्द ही इसका शुभारंभ की तारीख होने जा रही है। तो ये कौन सी सरकार ने किया है यहाँ पर? तो पश्चिम बंगाल ने। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं अभी जी हाँ ममता बनर्जी, आप नोट कर सकते हैं।
और यहाँ पे जगदीप धनखड़ जो है यहाँ के गवर्नर हैं और कोलकाता यहाँ की कैपिटल सिटी होती है। सवाल नंबर चलते हैं तीन की तरफ। दोस्तों हाल ही में कौन टी ट्वेंटी क्रिकेट में एक हज़ार छक्के लगाने वाले पहले बल्लेबाज बने हैं? तो यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a Chris Gayle. D is the right answer. Chris Gayle जो है वेस्ट इंडीज टीम के एक प्लेयर हैं और इन्होंने टी ट्वेंटी मैचों में, जी हाँ टी ट्वेंटी मैचों में हजार छक्के लगाने का अपना एक कीर्तिमान बना लिया है। आपको बता दें कि अभी आईपीएल का सीजन चल रहा है, आईपीएल ये तेरहवां सीजन चल रहा है, इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे क्योंकि ये सवाल अब यहाँ से जुड़ेंगे आपके परीक्षाओं में, तो इस बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा आपको, ठीक है। और यहाँ से क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे ग्यारह एक हजार छक्के लगाने का विश्व में पहला बल्लेबाज बन चुके हैं क्रिस गेल, इसका भी ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर क्रिस गेल ने अब तक 410 मैच खेले हैं, एक, एक हजार एक रन बनाए हैं छक्के लगाकर सिर्फ, तो यहाँ से इंपॉर्टेंट बनता है। दोस्तों अगर सर्वाधिक छक्कों की बात करें तो टी ट्वेंटी मैचों में क्रिस गेल सबसे शीर्ष पे आ चुके हैं। उसके बाद है किरोन पोलार्ड जो कि ये भी वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी हैं, 524 मैचों में 690 छक्के, और ब्रेंडन मैकुलम जो कि 370 मैचों में चार सौ पचासी छक्के, शेन वॉटसन 343 मैचों में चार सौ सड़सठ छक्के और आंद्रे रसेल ये तीन सौ उनचालीस मैचों में चार सौ सैंतालीस छक्के लगा चुके हैं। तो ये आप थोड़ा नोट ध्यान रखेंगे, लेकिन इनके आसपास अभी तो कोई नहीं है फिलहाल, तो ये टॉप पे बने हुए हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों चार पे। हाल ही में किस राज्य में भारत की पहली शिपलेन सर्विसेज शुरू की गई है? चलिए बताइए दोस्तों, ये शिपलेन सर्विसेज किस राज्य में शुरू की गई हैं? तो याद रखिएगा it's a सी, गुजरात में की गई है। आपको बता दें कि इसमें करीब करीब 19 सीटर सीप्लेन सेवा को निजी एयरलाइन स्पाइस जेट द्वारा प्रबंधित किया जाएगा। यह सेवा साबरमती और केवडिया के बीच में चलाया जाएगा, जो कि लगभग 200 किलोमीटर की दूरी को ये फासला को कम करेगा मात्र 45 मिनट में। तो इसका एक मुख्य कार्य है। अभी तक यहाँ से यहाँ जाने में जी हाँ दोस्तों चार घंटे के समय लगते थे, लेकिन अब ये 45 मिनट में सफ़र आप पूरा कर पाएंगे। इस उड़ान में 12 यात्री होंगे, जिसकी टिकट कीमत कम से कम चार हज़ार आठ सौ रुपये रखी जाएगी विद जीएसटी। ठीक है, तो यहाँ पे ये एक अपडेट है, लेकिन अपडेट यहाँ अगर गुजरात से है तो आपको बताना है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके who is the chief minister of Gujarat and the governor of Gujarat and the capital city of Gujarat. तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे आप। सवाल नंबर पाँच पे चलते हैं दोस्तों। बीसीसीआई ने हाल ही में किसे वुमेन्स टी ट्वेंटी चैलेंज 2020 का टाइटल स्पॉन्सर बनाया है?
बिल्कुल आंसर कीजिएगा दोस्तों, it's a B is the right answer, Jio. जी हाँ दोस्तों, रिलायंस इंडस्ट्री का ये कंपनी है और ये एक नेटवर्किंग और कह सकते हैं कि कम्युनिकेशनल प्लेटफॉर्म है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने जियो को वुमेन टी ट्वेंटी चैलेंज 2020 संस्करण के टाइटल स्पॉन्सर्स के रूप में घोषित किया है। आपको बता दें कि दोस्तों बीसीसीआई और जियो के बीच एक साझेदारी हुई है, एक एमओयू हस्ताक्षर हुआ है, जिसके foundation education and the sports for the all का भी समर्थन करेगा। आर एफ ई एस ए का ये समर्थन करेगा। यहाँ पे एक साझेदारी हुई है। यह एक ऐतिहासिक साझेदारी बताई जा रही है। इससे पहले कि प्रायोजक बीसीसीआई के साथ साथ विशेष रूप से महिलाओं के मैचों के लिए हस्ताक्षर कर चुके हैं। दोस्तों फाइनल 9 नवंबर को यह खेला जाएगा, ये भी आपको ध्यान रखिएगा। इसकी शुरुआत शारजाह में हो रही है। तो एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहते हैं कि जियो जो कंपनी है, इसके कर्ता धर्ता यानी मालिक हैं मुकेश अंबानी, जो कि भारत के सबसे अमीर व्यक्तियों में से एक हैं। इनफैक्ट कहें तो एक ही हैं और नंबर वन पे हैं। दूसरी चीज़ें है, यहाँ पे बात हुई है बीसीसीआई की, तो बीसीसीआई के अभी अध्यक्ष कौन है? तो पूर्व कप्तान है हमारे सौरव गांगुली। तो ये दोनों ही नाम ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों छः पे। हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री मेसुत यिलमाज का निधन हो गया है? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स भी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे आपके परीक्षाओं के लिए, क्योंकि ऐसे व्यक्तित्व जो कि फेमस होते हैं उनका निधन होना और उसका क्वेश्चन पूछना इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एग्जाम में। बिल्कुल, तो आंसर करेंगे it's a B तुर्की। जी हाँ, मेसुत यिलमाज जो हैं ये तुर्की के पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं, जिनका बहत्तर वर्षीय जी हाँ थे और उनका निधन हो चुका है। इनकी सरकार उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर 2002 के मध्य में दक्षिणपंथी मदरलैंड पार्टी यानी कि एएनपी के नेतृत्व में इन्होंने प्रधानमंत्री यहाँ के बने थे। आपको बता दें कि तुर्की के पहले प्रधानमंत्री थे जिनके खिलाफ पद के दुरुपयोग के मामले में सुप्रीम कोर्ट में इनकी सुनवाई की गई थी। तो यहाँ से सवाल इंपॉर्टेंट बनता है। इनके दो कार्यकाल रह चुके हैं और महज कुछ महीनों का ही रहा था इनका कार्यकाल। तो एएनपी की मदद से ये बने थे वहाँ पे, जी हाँ, मदरलैंड पार्टी की मेसुत यिलमाज, जिनकी निधन हो गई है, बहत्तर वर्षीय थे ये। तो क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे प्रतिवर्ष विश्व शाकाहारी दिवस कब मनाया जाता है? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे एक नवंबर को हर साल। जी हाँ दोस्तों, एक नवंबर ये डेट याद रखिएगा। पर्यावरण को बचाने के लिए इसी वर्ष हर वर्ष की जागरूकता फैलाने के लिए, इसकी रुचि बढ़ाने के लिए शाकाहारी साग सब्जियों के सेवन करने के लिए ये साल को, इस दिन को हर साल मनाया जाता है। विश्व शाकाहारी दिवस एक नवंबर, डेट याद रखिएगा, ये सन उन्नीस सौ चौरानवे से मनाया जा रहा है। और दूसरी चीज़ ये है कि वेगन सोसाइटी के द्वारा इसको सबसे पहले मनाया गया। शाकाहारी दिवस पचासवीं वर्षगांठ अपना वेगन सोसाइटी के अध्यक्ष ने मनाया है। आपको बता दें कि वेगन डे के रूप में इसको हर साल मनाया जा रहा था। वेगन यानी कि वेजिटेबल से रिलेटेड है। चलिए ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। हाल ही में दुनिया की कौन सी पहली वैज्ञानिक पुस्तक का विमोचन किया गया है? तो ये क्वेश्चन मैं आपको कल भी बता चुका था, तो आप यहाँ पे आंसर करेंगे bye bye corona is the right answer. Bharat का पहला लोकार्पण होने के बाद यह किताब ब्राजील साओ पालो और आयोजित भी किया गया इसको। ब्राजील इंडिया नेटवर्क के द्वारा लोकार्पित किया जाएगा इसको। ब्राजील में बोली जाने वाली पुर्तगाली भाषा इस पुस्तक में प्रकाशन की योजना पर भी एक तथ्य लिखे गए हैं। तो यहाँ पे भारत और ब्राजील की मैत्री संबंध को भी ये उजागर करेगी बाय बाय कोरोना, क्योंकि कोरोना काल में इसको प्रकाशन किया गया। इसके बारे में सारा डिटेल मैंने आपको कल भी दिया था, आप कल का वीडियो भी जरूर देखा करें। और जो क्वेश्चन आंसर छूट दिए हैं आपके, सपोज मान लीजिए पंद्रह सोलह अक्टूबर से लेकर सोलह अक्टूबर से लेकर आपके जो इकतीस अक्टूबर तक के क्वेश्चन आज छूटे हुए हैं, उसका आप लोग बिल्कुल चिंता नहीं करेंगे। आज दोपहर में आपको एक वीडियो मिलेगा जहां पे टॉप फिफ्टी क्वेश्चन होंगे जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, और ये अक्टूबर महीने के अंतिम सप्ताह के, जी हाँ, अंतिम दो सप्ताह के क्वेश्चन आंसर यहाँ पे कंप्लीट दिए गए हैं। सवाल नंबर चलते हैं नौ की तरफ। पाकिस्तानी क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों में संन्यास ले लिया है, उनका नाम क्या है? तो याद रखिएगा दोस्तों, उनका नाम है Umar Gul is the right answer. जी हाँ, दो हज़ार दो में उमर गुल ने <clears throat> अपने क्रिकेट करियर का आगाज अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप से किया था और दो हज़ार तीन में ही गुल ने पाकिस्तान की नेशनल टीम में अपनी जगह बना ली थी। दो हज़ार तीन अगस्त में गुल ने बांग्लादेश के खिलाफ टेस्ट भी खेल लिया, अपना पहला टेस्ट डेब्यू किया था बांग्लादेश के खिलाफ। तो यहाँ से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है इनके लिए। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों दस की तरफ। किस बैंक ने व्हाट्सएप पर अपनी बैंकिंग सेवाएं शुरू कर दी है? तो यहाँ पे आंसर करेंगे दोस्तों आईडीबीआई बैंक लिमिटेड ने व्हाट्सएप पर ही बैंकिंग सेवाओं का शुभारंभ किया है। आपको बता दें कि यह सुविधा जो कस्टमर की सहूलियत के लिए दिया गया है और बुनियादी बैंकिंग सेवाओं को भी कर सके। आईडीबीआई बैंक ने इस सुविधा को पूरे देश में शुरू करने का फैसला भी ले चुका है और अपने कस्टमर दूसरे शहर में अगर रह भी रहे तो उनकी सहायता करने में मदद करेगा। आईडीबीआई बैंक सभी कस्टमर व्हाट्सएप बैंकिंग का लाभ ले सकते हैं। इसके कस्टमर अपने फ़ोन व्हाट्सएप के नंबर सेवा कराना होगा और सुनिश्चित करना होगा कि उसे उसके द्वारा व्हाट्सएप नंबर जो दिया गया है वो ठीक है, उसके बाद ही कस्टमर उसकी सर्विस का प्रयोग कर सकेंगे। यानी कि जिस नंबर को आपने बैंक में दे रखा है उस बैंक का, जी हाँ, नंबर उसी बैंक के नंबर से ही, उसी एक नंबर ऑफ जो आपका फ़ोन नंबर है उसी से आप व्हाट्सअप चलाएंगे तो ही आप इसका फ़ायदा उठा सकेंगे।
दोस्तों आईडीबीआई बैंक का हेडक्वार्टर जी हाँ मुंबई में है, ये आप सभी को पता है और इसका ध्यान रखेंगे, हर साल यहाँ से क्वेश्चन एक बैंकिंग से रिलेटेड एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट ये सारे 10 सवाल थे आज के, जो कि यहाँ पे समाप्त होते हैं। लेकिन आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं Unacademy पे। बिल्कुल, अगर आप Unacademy पे हैं और सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमारा कोड यूज कर सकते हैं Jeet underscore E D U zero nine, ठीक है, ये हमारा कोड है। कोई भी चीज़ें परचेज करें, यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो इस कोड का यूज करें ताकि आपको यहाँ से 10% का एटलीस्ट छूट मिल सके। दोस्तों नई बैचेज की अगर हम बात कर ले यहाँ पे तो 10 महीने का ये फाउंडेशन बैच यहाँ पे 3 नवंबर से शुरू होने जा रहा है। बिल्कुल बैच जो है आपका एंड किया जाएगा 2021 में है ये शायद यहाँ पर, ठीक है, 10 जुलाई 2021 तक। तो ये पूरा कंप्लीट बैच होगा बीपीएससी के उन छात्रों के लिए जो कि प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें कि आपको टॉप एजुकेटर यहाँ पे कम से कम टॉप 25 ऐसे एजुकेटर होंगे जो कि आपके एग्जाम की तैयारी में आपके साथ होंगे। दोस्तों अगर आप यहाँ पे बात कर लें नंबर ऑफ क्वेश्चंस की, तो बीपीएससी प्रीलिम्स के लिए 5 नवंबर से एक और बैच शुरू हो रहा है जिसमें कि 1000 क्वेश्चन का सिनारियो, यही जो बैचेज है इसी में आपको 1000 एमसीक्यूज के सिनारियो मिलेंगे यहाँ पर 5 नवंबर से। तो आप लोग यहाँ पे जुड़ सकते हैं, इनके फ्री क्लासेस भी ले सकते हैं, Special क्लासेस भी ले सकते हैं। फुल लेंथ की अगर हम बात कर लें 66 बीपीएससी प्रीलिम्स की, तो वो 8 नवंबर, 15 नवंबर, 22 नवंबर और 29 नवंबर को फुल लेंथ टेस्ट भी लिया जाएगा आपको इन टॉप एजुकेटर के द्वारा। तो आप यहाँ पे जुड़िए जल्द से जल्द हो सके तो जल्द से जल्द यहाँ पे सब्सक्रिप्शन भी ले लीजिए, क्योंकि देखिए अगर आप यूट्यूब पे किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं और कहीं एक कोचिंग इंस्टीट्यूट में तैयारी कर रहे हैं तो थोड़ा सा डिफर तो होता ही है। लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि अपने सोच समझ के ऊपर ही कार्य करेंगे जो भी आपको करना होगा। लेकिन जब भी आप परचेज करेंगे तो आप इस कोड का यूज जरूर कर लीजिएगा, Jeet underscore E D U zero nine, ठीक है। तो इस कोड से आपको कम से कम 10% की छूट मिल सकेगी आपके सब्सक्रिप्शन पे। दोस्तों अगर आप एसआई की तैयारी कर रहे हैं, बिहार एसआई की या प्रीलिम्स उसके मेंस की, तो आप वहां भी 1 नवंबर से लेकर 31 दिसंबर तक ये जो बैचेज चलाई जा रही हैं प्रीलिम्स और मेंस के लिए, तो आपको यहाँ पे ये टॉप एजुकेटर मिलेंगे जिनकी क्यूज क्लासेस आप ले सकेंगे। यहाँ पर शिखर बी ए बिहार एसआई करके एक बैच चलाया जा रहा है जो कि 1 नवंबर से लेकर 31 दिसंबर तक चलेगा। और यहाँ पे बीपीएससी का 60 दिन का कोर्स अलग से भी चलाया जा रहा है जो कि 7 नवंबर से लेकर 20 दिसंबर तक कंप्लीट ये किया जाएगा इसको। जी हाँ, ये क्रैश कोर्स तरह का एक है। जी हाँ, ये बीपीएससी का 60 दिन का कंप्लीट कोर्स है। तो अगर आप लोग यहाँ पे जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं इन टॉप एजुकेटर के साथ। दोस्तों यहाँ पे आपको बीपीएससी का कंप्लीट कोर्स अगर चाहिए तो आप 25 अक्टूबर से जो बैचेस चल रहे हैं उसमें भी एनरोल कर सकते हैं, अन्यथा आप नए बैचेस के भी साथ जुड़ सकते हैं। अगर आप बीपीएससी मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप जुड़ सकते हैं। यहाँ पे सिक्सटी फिफ्थ बीपीएससी के लिए भी तैयारी यहाँ पे कराई जा रही है। तो ये सारे अपडेट थे दोस्तों जो कि मुझे आप तक पहुँचाने थे, और ये कुछ इसके प्राइस हाइक हैं जो कि इस बार बढ़ चुके हैं। तो आपको अगर यहाँ पे 12 महीने का कोर्स लेते हैं तो यहाँ पे आठ हज़ार आठ सौ रुपये फीस लगेगा, लेकिन जैसे ही आप referral code यूज करते हैं Jeet underscore E D U zero nine, तो आपको यहाँ पे दस परसेंट का इंस्टेंट छूट मिल जाएगा और आपको ये सात हज़ार नौ सौ बीस रुपये में मिल सकेगा। तो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, और कम से कम एक साल वाला लें तो फ़ायदा होगा, क्योंकि एक साल तक की कंप्लीट आपके जो एग्जामिनेशन है वो चलते रहते हैं। तो इस बात का आप थोड़ा ध्यान ज़रूर रखिएगा। चलिए, और दो साल का लेते हैं तो आपके फ़ायदे होंगे, बहुत सारे एग्ज़ाम कवर हो जाएंगे आपके, जैसे कि बिहार एसएससी हो जाएगा, बिहार दरोगा हो जाएगा, बिहार कांस्टेबल हो जाएगा, बीपीएससी हो जाएगा, बिहार का सचिवालय का बहुत सारा एग्ज़ाम आता है वो सब कवर हो जाएगा। तो दो साल वाले में ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है आपको। तो ये सारे डिटेल थे जो कि मुझे आप तक पहुंचाने थे दोस्तों, और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि आपको इन सारे क्वेश्चन के जितने भी पैटर्न मैंने दिए हैं इसका पीडीएफ मैं आपको शाम को दे दूंगा, इसका पीडीएफ लेकर जरूर पढ़ें और चैनल को Subscribe जरूर कर लेंगे। धन्यवाद।